नमस्कार साथ ही आप नोगोशागत गजकेश्री बाय क्लासेस में और आज हम गैस्टुलेशन के का डिटेल अध्यन करेंगे डाग्राम के साहिद अब इसमें देखिए गैस्टुलेशन जो होता है किसको कहते हैं गैस्टुलेशन जो कहते हैं गैस्टुलेशन का मदला होता है जर्म लेयर का बढना है जर्म लेयर के तिन होती है एक्टुलेशन एंडोडर्म और मीजोडर्म एक टूडर्म बाहर वाली लेयर होती है आउटसाइड की एंडोडर्म भीतर की सबसे भीतर ही लेयर होती है और मीजोडर्म बीच वाली इस तरकी बीच वाली लेयर होती है जैसे कि यह डाइगराम में हम बना कर बता सकते हैं इस आपर कि यह सबस तो इंड एक्टोडर्म से कुछ विवन प्रकार के शरीके अंग बनते हैं मीजोडर्म से भी विवन प्रकार के अंग शरीके बनते हैं तो पूरे शरीक का जो निर्माण होता है वो इनी तीनों जर्म लेयर के द्वारा ही होता है और इनका जर्म लेयर का निर्माण जो होता है उसे हम कहते है giustulation थीज़िए तो सबसे प्रहले क्या होता है कि जो सुक्रानू होता है sperm जो हता है वो एक के साथ agonodate होता है haploid होता है egg bhoog haploid होता है सुक्रानू sperm egg के साथ sperm जो है वो egg को fertilize करता है और giaigode का निर्मान होता है जाइगोट कैसा होता है डिपलॉइड होता है जाइगोट में क्लिवेज होते हैं थोड़ों कुछ क्लिवेज होते हैं अलब डिवीजन होते हैं और डिवीजन होने के पश्चाथ जो है डिवीजन होने के पश्चाथ जो है विजलन होने के पश्चाथ मौड़ा स्टेज आती इसमें सेल्स हैं जो बीच में एक यह बीच में क्या है है कि तरह बरहर के तरफ यह इसके चारता अरफ दिके चारता सेल्स पाई आती है यह इस पर आएगा श्टेज्ज हमें दखाई देगा यह मौल रर्श्टेस को हैं जब विभाजन होता है और तब विभाजन की परश्चत क्या बनता है वे प्लाश टूला श्टेस के बार ब्लाश टूला श्टेस भार वारी जो लैयर होती थी है उसे हम कहते हैं ट्रोफू बिलाश्ट सेल्स उसे हम का कहेंगे ट्रोफोबिलाइट सेल्स देखिए यह ट्रोफोबिलाइट सेल्स कहलाती है और उसके अंदर जो जो कैविटी होती है वो फ्लूड से फिल्ड होती है फ्लूड फिल्ड कैविटी होती है और इसमें एक साइड में इनर सेल मास अंदर की तरफ सेल्स का एक मा इस से क्या हुगा कि इनर सेल मास है इस से क्या होगा कि इनर सेल मास है इन सब्सक्राइब लाश्टूला की इसमें गैस्टूलेशन की होती इस से जम लेयर का निरमान होता है इससे हम कहेंगे और यह जो जो होता है यह ब्टान होता है लो safön के अ लग परिकार खाएंगे घुत यह दो परकार जो हम अध्धन करेंगे रेकित पहले हम देखते हैं व्रॉंग मैं डॉस्य वहता है कि सबसे बाहर की तरफ कौन में लीव वताईद है उसमें एक तरफ इनर म्हांता है घ्रिक इस्टिक्चर बनता है यह से इस्टान पर ही नीचे की तरफ एक पूर वनता है जिसे मुझा कहते हैं प्लास्टो पूर यह कहां पर होता है जहां से आनिमल पूर की तरफ इस जहां स्पर्म एंट्री करता है इस परम एंट्री कने वाले स्थान के जर्ट अपोजिट सायड में ब्राश्ट वॉर पाय आता है, वहिं पर गुरी करेंसे यह सेल्सका एक मास पायाता है जिसे गृष गर्स टैन करती है। ठीड़िया तो ग्रेत के सेंड्ड्षोह झिदर रुता है अधर राष्ट पूर होता है जहां से उस reopen रोटे होती उसके ब्लाइब गजंट वाली इस्थान पर बाली जगा से अंदर की तरह उर क। होता है ब्राश्टूल आ दो य 145 तरह होता है अन्दर की से से झृता है श्यूमिया नहीं ओप होता है इस तरह से और इसको हम कहते हैं इन्वेउजिनेशन इन्वेजिनेशन की किरिया होती है अर इंवेजिनेशन कि चिदिया में जो जगे बनती है अंदर बीच वाली या लि जगे दिखा रहा हूँ है बैंदी ब्ला रहा रहा हूँ यह वन ठिया?, इसी है करेंगे प्रविंटिव गट घैंगे अविडिया यह है क्यों यहां कि नीचे दूसरी लेयर बन रहे हैं लाएब आपके एंवालूशन बना लुटा क्यों थे में मुन तो हो घखेंगे निच्टव दूसरी दीजू श्यरso और लेयर के नीचे लेयर बनना है इसे कहेंगे प्रिमिटिव गट तो यह हो गया हमारा ट्राइस सब्सक्राइब जह सlahis इस जूआ है चल रहा है देखके आपने में नगल तक प्रिम १४िक भेस्षाद है तब हम इसे primitive गट कर रहे थे अब ये गट पूरी बन चुकी है और इसकी खाली ये क्या क्या नाम दिया था आर्केंटॉन नाम दिया था अब यो स्लाइड में जगया नाम नीचद लेयर कंची बन प्रण इस पूरी लेयर से कोशन आएघन में तूट का अनदर की तरफ ब्रद्धे होने लगी और कोशन चूट का अंधर की तरफ बनने लगो है क्या कहते हैं हिंग्रेशन इंग्रेशन क्या चाही होती है इंवलुशं क्या चाही होती है इस प्रकार जहां से बस्ते ब्लाष्ट पॉर होता है बहां से अगर माऊत बनता है तो आप वने गाँफ वनेगा यादि यहां से ब्लाष्ट.पॉर बनता है नहीं यह थी प्रोटो इस्टॉम जो होते हैं उन्हें जो दिखने हैं उन्में से सोटी है उन्हीं ब्राइबिन से कानर माना होता है तो अच्झेद्ण ग्रॉस सद्सवां में अंगा सबसे अंदर की तरफ होती है केट वाले इस लिए से कहते हैं एंडोडर्म कहते हैं इस प्रकार मीजोडर्म तीनो जर्म लेयर का निर्माण हो जाता है इस प्रकार की पूरी क्रिया संपन्न होती है अब देखते हैं प्षुरौक का हो गया अब देखें अब ब्रॉइ के बाद हम देखेंगे जिखर खीसिजसिंद के बयार में क्या होता है प्रफूरmore को ओम होती है और अंदर की तरफ इनर μαוח होता है इनर मास इनर मैं उता है वह एक साइड में होता है ठीए इस इनर मास में बिवाजन होता helps दो WXHV bên यह गदर वाली मतिख बॉन होद्टी ऊसे कहते हैं इनको कहते हैं हई इनको कहते है हमने ही तरण किसुझण होद रहे हमने उते ही तरह न दीजिघ़क्त अफे इसमें क्या बनता है इन में बनती है गोहा आर्थात क्याविटी बनती है तो जो इसमें बनती है और जिसमें बहर जाता है इसमें बनता है और इसमें क्या पाई जाएगा ठीक है तो जहां पर इपी बनता है और इन दोनों की जहां पर यह मिलती है और जो प्रॉशन होता है यह पूरो पूरो पॉर्शन यह क्या कहलाता है बाई लेमिनर डिस्क यह कहलाता है वाई लेमिनर डिस्क बनती है यह ठीक है इससे बात क्या होता है कि जो यह इन पौूर देदर विवाज के तरव इनड शुरू जाता है और वहां वह आ वाली से वेल्जिन आना लगती है सब्सक्राइब करें admitted साइड से जो भी से निकलती है सब कर निकल कर कहा जाती है अब एक बहां पर एक गोल जाता है उसे हम कहते हैं हैं इतना तो आपका समझ में आ गया कि है लिवाजी तक नीचे की तरफ आगा दोनों के लेयर्स के एक प्योड़ाइट और लेयर्स के मदद में फिरी ली वुव जोगता है है तो यह इनसे क्या बनता है इनसे जर्म होता है हाईपोव्राट इस य erreur हो यह सेल होती है और जो इप्प फीश जर्म इंसे इक्टरङगा का दिरमान होता है तो 3 जम्हार का नदर्वायर होता है उनने रण लीघ्र दलाईस और दलाम होती है अध्रिय है इस लोगत बोलाई soc ने भी होगत अए थे यह कंप्यूटो होता है और आज जो कि इसके बाद यो आता है है इसे आत में आपको जो बताने चाहता हूं कि आप पहली बार मेरी चैनल पर आए तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें एए मेरी बीडियो लाइक जरू कर दें और अपने साथी की शेयर जरूर कर लें झाल झाल